हाई फ्रंट्स आपका स्वागत है हमाई चैनल महाँ माय सेलेक्षन में दोस्तों मैं सागर आज आपके सामने इंडियन ने भी SSR AA के प्रिवियर से कोस्टन लेकर आप फ्रंट्स आज हम डिस्कस करेंगे जीए के कुछ प्रिवियर से कोस्टन और ये पार्ट टू है इसके पहले मैंने एक और वीडियो लाया है आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दियेगा लिंक में जाके देख सकते हैं तो सबसे पहला कोस्टन जो पुछा गया था आपके एक्दाम में साकुंतलम किस ने लिखा है तो साकुंतलम लिखा है कालिदास ने कालिदास कालिदास ने लिखा है साकुंतलम अगला कोछन है मिजो भासा बूली जाती है मिजो भासा बूली जाती है मिजो भासा सबसे हलकी धातु सबसे हलकी धातु कौन सी है तो सबसे हलकी धातु होते है लीथियम अगर आपसे पूछेगा सबसे भारी धातु तो आश्मियम आप एंसर देंगे चीके रेड क्रोस दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंट्स रेड क्रोस दिवस कब मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है आठ माई को हर एक साल रेट क्रॉस दिवस है जो आठ माई को मनाया जाता है कथक कली निर्त कहां का निर्त है तो कथक कली जो है यह केरल का निर्त है केरल में प्रसिद लोक निर्त है जिसका नाम क्या है कथक कली सारे जहां से अच्छा सारे जहां से अच्छा किसने लिखा है तो सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तना हमारा ये जो गाना है ये किसने लिखा इकबाल ने लिखा है इकबाल गीत है जो इकबाल ने लिखा है ओमान की मुद्रा क्या है तो उमान की मुद्रा है रियाल रियाल उमान की मुद्रा है जिसका नाम क्या है रियाल स्वामी विवेकानंद का जन्म कहा हुआ था स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था कोल कता में कोल कता में किसका स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था अगला question है चीनकी रासधानी क्या है तो चीनकी रासधानी जो है तो फ्रेंट्स ये था आपका इंडिया नेवी, SSR और AA में प्रीबियस ये 추천 रहे के Qोसंग्स ये और हमें मोटिवेट करने के लाइक बटन दबाईए कि इस तरह के वीडियो आपके लिए लाता रहों, थैंक यू